अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कतर में रहते हो और कतर के अहम खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पर नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में दोस्तों मिलती रहे। तो साथियों, आज की वीडियो में सबसे पहली जो खबर दोस्तों आ रही है कतर का टूरिज्म को लेकर। तो खबर दोस्तों ये है, Qatar see over hundred percent jump in air passenger for two thousand twenty two. साथियों, आप लोगों को सभी को पता होगा कि जैसे ही कोरोना पेंडेमिक आया था तो कोरोना पेंडेमिक की वजह से बहुत ही देशों को नुकसान हुआ है। तो कतर की तरफ से दोस्तों अभी 2022 का एक डाटा निकाला गया, यानी एयर जो सफ़र जो था, पैसेंजरिंग जो था, उसके तहत लगभग 101.9 परसेंट की दोस्तों बढ़ोतरी देखने को मिला है 2021 से 2022 के मुकाबले में। यानी एयर ट्रांसपोर्ट स्टैटिस्टिक्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा जंप किया गया है 2021 के मुकाबले 2022 में। ये कतर की सिविल एविएशन अथॉरिटी की तरफ से दोस्तों ट्यूसडे के दिन दोस्तों बताया गया। इसमें यह भी बताया गया कि लगभग वहां पे एक करोड़ सतहत्तर लाख तीन हज़ार दो सौ चौहत्तर पैसेंजर हमद इंटरनेशनल Airport में 2022 में वहां पे दर्ज किया गया है। कुल मिला के दोस्तों लगभग वहां पे पैंतीस तीन करोड़ संतावन लाख चौंतीस हज़ार दो सौ तैंतालीस पैसेंजर दोस्तों वहां पे कतर में आए हैं। तो कुल मिला के दोस्तों पैंतीस मिलियन पैंतीस मिलियन लगभग तीन करोड़ पचास लाख से भी ज़्यादा हो हो जाता है। तो ये कतर कतर अथॉरिटी की तरफ से भी अनाउंसमेंट किया गया और वहाँ के डीसीए की तरफ से भी अनाउंसमेंट। दोस्तों अगली जो खबर आ रही है साथियों, कतर का फ्यूल प्राइस को लेकर आ रही है। तो साथियों फरवरी के महीने में कतर का फ्यूल प्राइस को वहाँ पे जारी किया गया। तो यदि आप ड्राइविंग करते हैं, गाड़ी वगैरह चलाते हैं, तो आपके लिए ये जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो कतर की फ्यूल प्राइस दोस्तों इस प्रकार का है। यदि आप एक लीटर गैस लाइन वहाँ पे खरीदते हो, यानी प्रीमियम गैस लाइन <clears throat> खरीदते हो एक लीटर, तो आपको उसके लिए एक लीटर के लिए दो कतर रियाल आपको पेमेंट करना पड़ेगा। वहीं पे यदि आप सुपर गैस लाइन खरीदते हो एक लीटर, तो उसके लिए आपको 2.10 कतर रियाल आपको पर लीटर के हिसाब से पेमेंट करना पड़ेगा। यदि आप एक लीटर डीजल खरीदते हो तो उसके लिए भी 2.05 कतर रियाल आपको पेमेंट करना पड़ सकता है। तो ये दोस्तों पूरी जारी की गई है लिस्ट। यदि आप, ये है सिर्फ फरवरी के महीने का, यदि आप मार्च में मेरे वीडियो को देखते हो तो हो सकता है थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव हो सकता है, क्योंकि हर महीने ज़्यादा फर्क नहीं होता है, जीरो पॉइंट पॉइंट का ही फ़र्क होता है। तो लगभग ये सेम ही रहेगा, पर थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव हो सकता है। अगली खबर की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही साथियों वो आ रही secretary patrol to assist owner retrieve lost falcon. साथियों आपको बता दूं, कतर में फैल्कून्स को, यानी दोस्तों बाज को, जिसे आप चील भी कहते हैं, तो उनके जो ऑनर है contract ministry of interior inter industrial cities Qatar retired to pets bird with the escort secretary patrol. यानी दोस्तों एक मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर का एक दोस्तों जो पेट्रोलिंग होता है करने वाला, यानी मतलब दोस्तों देखने वाला, एक चील के तौर पे दोस्तों जैसे कुत्तों का इस्तेमाल किया जाता है, उसी तरह वहाँ पे चील का भी इस्तेमाल किया जाता है मुजरिमों को पकड़ने के लिए, किसी चीज़ को देखने के लिए। तो साथियों एक चील जो है जो कि सिक्योरिटी का था वो लापता हो चुका है, यानी वो खो चुका है, उसे कतर में फैल्कून भी कहा जाता है। तो दोस्तों ये जो खबरें आ रही है ये रास लफान और मेसिन एंड दुक्कन इंडस्ट्रियल सिटी के तरफ से आ रही है।
इन तीनों एरियाओं में ही दोस्तों गायब हुआ है, जिसके बाद पुलिस पुलिस और कैमरा के वजह से वहाँ पे ढूंढा जा रहा है, क्योंकि दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा महंगा होता है। अगली जो खबर दोस्तों आ रही है साथियों, वो आ रही है एचएमसी के तरफ से। खबर यह है, एचएमसी तंबाकू control centre warn against different types of electronic cigarette smoking. दोस्तों आप लोगों को पता ही होगा कि हमद मेडिकल कॉरपोरेशन जो है लगातार ये कोशिश करते रहती है कि लोग तंबाकू से दूर रहें, यानी सिगरेट, गुटखा या फिर सिगार, ये सब जो, या फिर जिसे शीशा भी कहा जाता है, हुक्का भी कहा जाता है, तो लगातार इसको लिए नए नए कानून आते हैं, नए नए रूल रेगुलेशन को लाया जाता है ताकि लोग वहाँ पे ये सबसे बच सके, क्योंकि इससे कैंसर होने की बहुत ही ज़्यादा संभावना होती है। तो दोस्तों ये सब बंद करवाने के बावजूद भी अब लोग क्या कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट का निजात किया गया, जिसे ई सिगरेट भी कहा जाता है या फिर ई हुक्का भी कहा जाता है। तो सोचिए इलेक्ट्रॉनिक स्मोकिंग का लोग काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल करने लगे हैं। तो इसके इस्तेमाल को लेकर दोस्तों वहाँ पे सभी को सख्त चेतावनी दी गई है, क्योंकि ये और भी ज़्यादा खतरनाक खतरनाक है। इसे इस्तेमाल करने से और भी ज़्यादा घातक बीमारियाँ और बहुत ही जल्दी दोस्तों मारे जाने की आशंका हो सकती है। तो इसको ना इस्तेमाल करने की और सभी को सख्त हिदायत दी गई है कि इसे इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। खबर को पढ़ भी सकते हैं। Hamad medical corporation HMC तंबाकू control centre has warn against electronic smoking, जैसे कि ई सिगरेट और ई हुक्का। तो दोस्तों ये बिल्कुल नुकसानदायक है और ये इलीगल है, मार्केट में इसे सेल करना भी इलीगल है। यदि कोई भी पकड़ा जाता है तो अंडर लॉ नंबर 10 इशू 2016 के तहत उसे गिरफ्तार किया जाएगा और उसको दुकान पर जो है प्रतिबंध लगा दिया जाएगा। तो ये कुछ खबरें थी, कुछ अपडेट्स थी जो कि कतर से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। मिलते दोस्तों नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक अपना ख्याल रखिए। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। जय हिंद, अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।